हे गाइस, आज की वीडियो में हम कवर करेंगे एक शॉर्ट स्टोरी जो कि Meg-07 में दे रखी है। इसका नाम है Gajar Halwa और इसे लिखा है Githa Hariharan ने। तो जो Githa Hariharan है, पहले उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो वो एक इंडियन राइटर थी जिन्होंने अपनी जो एजुकेशन है वो वहीं से रिसीव करी थी जहाँ पर वो ग्रो अप हुई थी, जैसे कि मतलब कि बॉम्बे में, बॉम्बे और मनीला में। और उन्होंने अपनी लेटर एजुकेशन जो थी वो यूएस में कंप्लीट करी थी, जहाँ पर उन्होंने पब्लिक टेलीविज़न में वर्क भी किया था। इन्होंने बॉम्बे में भी बहुत सारे वर्क किए हैं, बॉम्बे की सिटीज़ में भी वर्क किए हैं, मद्रास में भी करे हैं और न्यू दिल्ली में भी करे हैं 1979 के आसपास में। 1993 में इनकी शॉर्ट स्टोरीज़ का जो कलेक्शन था जिसका नाम था the art of dying and other stories, वो पब्लिश हुई थी इसी title के साथ, जिसमें कि 20 शॉर्ट स्टोरियाँ थी जो कि इसमें पब्लिश हुई थी। और इन्होंने एक नॉवल भी लिखी है, काफ़ी सारी लिखी है वैसे तो, पर इनकी जो नॉवल थी the thousand faces of night जो कि पब्लिश हुई थी 1992 में, वो बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी और इसके लिए उन्हें प्रेस्टीजियस कॉमनवेल्थ राइटर अवार्ड भी मिला था 1993 में ही। इनके अदर वर्क हैं जैसे कि वेयर ड्रीम ट्रेवल 1999 में, the ghost of Vasu master 1994 में। तो आज हम कवर करेंगे Gajar Halwa के बारे में, जो शॉर्ट स्टोरी है उसके बारे में। तो ये जो स्टोरी है मेनली दिखाती है, शो करती है हार्डशिप को। एक यंग गर्ल है जिसका नाम पेरुमई है, उसकी लाइफ को शो करती है, उसकी लाइफ की हार्डशिप को शो करती है कि जब वो लड़की, जो बच्ची है, जो यंग गर्ल है, पहले वो सालेम में रहती थी। जो सालेम है वो साउथ एरिया का एक गांव है, वहाँ पर उसकी हार्डशिप कैसी थी और जब वो दिल्ली आ जाती है, उसके आने के बाद, दिल्ली आने के बाद उसकी जो लाइफ है वो तभी भी हार्डशिप में ही रहती है। तो उसको हम आज देखेंगे कैसे कैसे ये जो वर्क है वो डेवलप होता है। जब वो सालेम में थी तो उस, जो उसकी लाइफ थी बहुत ज़्यादा ब्रूटल थी, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट थी, यहाँ तक कि जो उसके पेरेंट्स हैं वो बिल्कुल भी कॉम्पिटेबल नहीं हैं एक दूसरे के साथ। जो उसके फादर हैं वो उनको छोड़ देते हैं ये बोलते हुए कि जो उसकी मदर है वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा शाउट करती है, चिल्लाती है। लेकिन जो उसकी मदर है वो बिल्कुल भी बॉदर नहीं करती है, क्योंकि वो बोलती है कि we are well rid of him, he is a lazy drunken bastard, कि वो अच्छा ही है, उसके साथ नहीं है, वो एक सिर्फ एक शराबी है, ड्रंकन बास्टर्ड है। और उसके बाद जो उसकी मदर है वो डेली वर्क पर जाती है, हर दिन जाती है, यहाँ तक कि तब भी जब उसकी हेल्थ अच्छी नहीं होती है, यहाँ तक कि तब भी जब उसके स्टमक में कुछ भी नहीं होता है, वो भूखी रहती है। वो जो उसकी मदर है वो एक कंस्ट्रक्शन हाईवे का वर्क हो रहा है वहाँ पर वर्क करती है, वहीं पे मजदूरी करती है, जो कि उनके गांव के पास में ही बनाया जा रहा है, उनके गांव के पास में ही बिल्डअप किया जा रहा है। तो एवरी मॉर्निंग जो पेरुमई है उसका काम यही है कि वो सुबह उठती है, अपनी मदर के लिए टी प्रिपेयर करती है और फिर जो उसकी मदर है उसी टी को पीकर सिक्स ओ क्लॉक में वहाँ से निकल जाती है। यहाँ तक कि जो कंडीशन है वो इतनी ज़्यादा पैथेटिक है उनकी, वो भी शो कर रखा है।
वो अपने सर पर, अपने हेड पर एक रैग रखती है, जैसे कि कपड़ों का जो बनाया जाता है उसको रखती है ताकि उसके ऊपर वो ग्रेवल बास्केट रख सके, जो तसले होते हैं उसको रख सके। और वो इतना ज़्यादा बर्डन होता है कि वो उस बर्डन को पूरे दिन उठाती है। और यहाँ तक कि उसका एक चाइल्ड है, एक बेबी है जो कि अभी ब्रेस्ट फीडिंग कर रहा है, इतना छोटा है, तो उस लेडी को, उस बच्चे को भी संभालना होता है, तो वो अपने सर पे वो बास्केट रख के घूमती है और अपने जो बेबी है उसे अपने हिप पर रख के पूरे दिन वर्क करती है। तो ये जो कंडीशन यहाँ पे शो करी गई है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये इमेजिनेशन ही बता देती है कि उनकी जो लाइफ है वो कितनी ज़्यादा हार्डशिप में बीत रही है। उनके पास कुछ भी नहीं है अपने आप को सपोर्ट करने के लिए, फीड करने के लिए, उसके फोर चिल्ड्रन हैं उनके लिए भी कुछ नहीं है। तो जब उसकी मदर जो है वो काम पर जाती है, हाईवे कंस्ट्रक्शन के काम पे जाती है, तो जो यंग पेरुमई है वो अपने ब्रदर जिसका नाम सेलवान है उसे रेडी करती है स्कूल के लिए। जो पेरुमई है उसे ग्रिल बनाना आता है तो वो उसके लिए बनाती है और उसके हेयर को कॉम करती है, फिर उसे डोर पे खड़े होकर गुड बाय करती है। और जब वो स्कूल के लिए चला जाता है तो फिर वो और जो उसकी छोटी सिस्टर है, जो उसकी यंगर सिस्टर है जिसका नाम थाई है, जो जो कि अभी एक बेबी ही है, वो दोनों मिलके घर के काम को कंप्लीट करते हैं। जैसे कि वो फायरवुड कलेक्ट करते हैं, वाटर लेके आते हैं एक लंबी लाइन में लगने के बाद, जो कि कभी ख़त्म ही नहीं होती है ऐसा। वो कपड़ों को धोते हैं, रिवर के पास ले जाते हैं, उन्हें हिट कर करके रिपीटेडली रॉक पर मार मार के उनको धोते हैं। यहाँ पे एक लाइन बोली गई है, Perumai is like a little mother, और ये जो लाइन है ये सिग्निफाई कर देती है और दिखाती है, डिपिक्ट करती है आयरनी को कि वो खुद एक यंग गर्ल है, फिर फिर भी वो जो उसका वर्क है वो ऐसे करती है जैसे लाइक अ लिटिल मदर की जो एज है वो प्ले करने की है, स्कूल जाने की है, अपने चाइल्डहुड को एंजॉय करने की है। उस टाइम पर वो अपने सिबलिंग्स की टेक केयर कर रही है, घर की देखभाल कर रही है, घर के वर्क्स कर रही है। अब जब इनकी जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तब जब जो हाईवे कंस्ट्रक्शन का जो वर्क होता है वो ख़त्म हो जाता है, ओवर हो जाता है। उस काम के ख़त्म होने के बाद उनकी, उसकी जो मदर है उसके पास कोई भी काम नहीं बचता है। तो इसका मतलब ये था कि जो ओनली सोर्स था उनकी, उनके घर में इनकम का, वो भी बंद हो जाता है। उसी टाइम पर उन्हें पता चलता है कि एक चेलम्मा नाम की एक कज़न है, उनकी नेबर की कज़न है, जो कि गांव में बात कर रही है कि उसे पांच लड़कियां चाहिए ताकि वो उन पांच लड़कियों को लेकर दिल्ली जा सके अपने साथ। जो चेलम्मा है वो भी एक लड़की ही है और वो यहाँ पर आई है ताकि यहाँ से वो लड़कियों को ले जा सके दिल्ली, जहाँ और वहाँ पर वो एज अ मेड काम करें सारे। तो यहाँ पर ये डिसाइड हो जाता है कि जो पेरुमई है वो भी दिल्ली जाएगी, वो भी वहाँ पर जाके काम करेगी और वहाँ से जो क-, वो पैसे इनकम करेगी, जो पैसे कमाएगी उसे अपने घर पर भेजेगी ताकि जो उनकी हार्डशिप है और जो प्रॉब्लम्स है थोड़ी सी कम हो सके।
तो इसमें बताया गया है कि जो पेरुमई है वो चिलम्मा के साथ ही पूरे रास्ते जितना भी ट्रेन का उनका जर्नी होता है उसमें चिपक के बैठी रहती है, दूसरों के फेसेस की तरफ देखती भी नहीं है। और जब वो एक बार दिल्ली पहुंच जाते हैं चेलम्मा के हाउस में, उसके रूम में, जो कि मुनीरका में है, दिल्ली में मुनीरका फेमस है, तो जब वो वहाँ पर पहुंच जाते हैं तो जो रूम की स्मेल है उसमें बहुत ज़्यादा गंदी स्मेल आती है, यूरिन की स्मेल आ रही होती है, क्योंकि वो एक रूम तो बिल्कुल भी नहीं था, वो एक छोटा सा स्कूटर गैराज था जहाँ पर ना तो पानी की सप्लाई थी, ना टॉयलेट थे, ना वॉशरूम थी, तो इसीलिए यूरिन की स्मेल आ रही थी। लेकिन फिर भी जो चेलम्मा है उससे ये घर मिला है बहुत ज़्यादा सालों तक वर्क करने के बाद, एक मेम साहब के घर पे वर्क करने के बाद। तो जो चेलम्मा है वो उसके लिए, प्रेमू के लिए एक, एक जॉब को देख लेती है, ढूंढ लेती है। पर उसे two hundred rupees per month मिलेंगे, जिनमें से फिफ्टी रुपीज़ उसे चेलम्मा को देने पड़ेंगे और बाकी वन फिफ्टी रुपीज़ वो सोचती है कि वो अपने घर पर भेज देगी। और उसका काम था घर को क्लीन करना, कपड़ों को धोना, उसके जो मेम साहब का जो बाबा है, जो बेबी है, उसकी देखभाल करना और खाना बनाना। और वहाँ पर उसे बहुत सारी लड़कियाँ और मिलती हैं मिल्क बूथ पर। और यहाँ पर जब वो मिल्क बूथ पर खड़ी होती है, उसे याद आती है अपने गांव की वो लाइन जहाँ पर वो लाइन में खड़े होकर पानी भरा करते थे। और यहाँ पर उन लड़कियों के साथ बात करने के बाद इसे पता चलता है कि वो लड़कियाँ भी इसी की तरह हैं, सेम सिचुएशन डील कर रही हैं वो सेम, वो भी फ्लैटों में जो मेम साहब रहती हैं उनके घर पर वर्क करती हैं। और तो यहाँ पर जो हरिहरन है उन्होंने ये शो किया है कि जो बच्चे हैं उस टाइम पे वो यहाँ पर आए हैं, लेकिन अपनी ड्रीम्स को फुलफिल करने के लिए नहीं, बल्कि अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए, कुछ पैसे कमाने के लिए वो अपने चाइल्डहुड को दांव पर लगाते हैं, अपनी चाइल्डहुड की कॉस्ट पे करते हैं अपनी फैमिली को थोड़ा सा पैसा देने के लिए। तो जो हरिहरन है उन्होंने इफेक्टिवली डिपिक्ट किया है मिजरेबल कंडीशन को जो रूरल एरिया की थी, जो इंडिया की रूरल एरिया की थी। कुछ जो थे वो अपने घर को छोड़कर बड़ी सिटीज़ में जाते थे, दिल्ली में जैसे कि, ताकि वो वहाँ पर जाकर लाइवलीहुड देख सके, लाइवलीहुड ढूंढ सके। यहाँ पर ये नहीं दिखाया गया है कि वो अपना घर छोड़ देते हैं अपनी ड्रीम्स को पूरा करने के लिए, लेकिन वो अपनी सर्वाइवल को पूरा करने के लिए अपना घर छोड़ देते हैं। उन्हें यहाँ पर लग्जरी या कंफर्ट नहीं चाहिए, उन्हें यहाँ पर सिर्फ चाहिए एक ऐसा मीन जिससे वो ज़िंदा रह सके, थोड़े से पैसे जिससे वो कुछ खा सके। इस स्टोरी में आगे उन्होंने बताया है कि जो लोग हैं वो झूठ बोल देते हैं, इन्वेंट लाइज और फॉल्सहुड। क्यों? यहाँ पर बताया है कि जो पेरुमई है उसे यहाँ पर जॉब नहीं मिलती अगर जो चेलम्मा है ये बोल देती कि उसे खाना बनाना नहीं आता है, उसने तो अपनी लाइफ में सिर्फ राइस और ग्रिल को ही बनाया है या फिर कभी कभार दाल बनाई है, क्योंकि उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था। अगर वो सच बोल देती कि उसे इसे बनाना नहीं आता है तो उसकी सैलरी में से फिफ्टी रुपीज़ को कट कर लिया जाता, जो कि प्रेमू के लिए बहुत ज़्यादा इनकम है, बहुत ज़्यादा मायने रखती है।
अब जब वो उस इन्वायरमेंट में वर्क करती है, सिचुएशन में वर्क करती है, तो धीरे धीरे वो भी समझने लग जाती है। वो वैसे तो साउथ से आई है तो इसीलिए उसकी जो हिंदी है वो अच्छी नहीं है, उसे समझ में भी नहीं आता है, पर धीरे धीरे वो कुछ ही दिन वहाँ पर रहती है, धीरे धीरे कुछ कुछ चीज़ें लर्न कर लेती है। जैसे कि वो अगर उन, उसकी मेम साहब जो उसकी मिस्ट्रेस है वो ना देखे तो कैसे बेड के कॉर्नर्स को साइड ना करना, बेड के अंदर झाड़ू ना लगाना, या फिर जल्दी जल्दी कपड़े धो, धो देना जो कि ज़्यादा साफ भी नहीं होते, या फिर उसके बेबी के कपड़े ऐसे ही धो देना बिना ज़्यादा उसमें एफर्ट लगाकर। तो यहाँ पर वो सीख लेती है कि कैसे जब कोई ना देखे तो वैसा काम कर सकती है, जब कोई ना देखे तो वो कोई सामान उठाकर अपने मुंह में डाल सकती है क्योंकि वो भूखी रहती है। लेकिन अब तक हमने जो भी स्टोरी में कवर किया उसका और जो title है उसका कोई कनेक्शन नहीं है Gajar Halwa से। तो अब जो स्टोरी आगे कवर होगी वो Gajar Halwa को दिखाती है। उसका डेली का ये वर्क है कि वो कैरेट्स को पील करती है, उन्हें छीलती है ताकि गाजर का हलवा बन सके। वो बहुत ज़्यादा कैरेट्स को छीलती, वो बहुत ज़्यादा ही जो गाजर है उन्हें घिसती है, कैरेट्स को घिसती है, उन्हें छीलती है। और उसके बाद जो उसका ये कंटिन्यूस वर्क होता है, उसके बाद जो उसका हैंड है, जो आर्म्स है, जो फिंगर्स है, वो नमनेस में चली जाती हैं। उसे लगता है कि उसमें जान ही नहीं है, वो लाइफलेस हो गई हैं, लाइफलेस हो गई हैं। उसकी जो फिंगर्स हैं उसे ऐसा लगता है कि वो कभी भी फिर से स्ट्रेट नहीं हो पाएंगी, क्योंकि उसका भी डेली वर्क है। वो उसमें मिल्क मिलाती है, उसे ग्रेट करती है, ग्रेटेड करती है कैरेट्स को बहुत लंबे टाइम तक। जो नंबनेस है वो उसकी आर्म्स में दिखाई देती है और ये इंडिकेट करती है उसकी लाइफ को, जो कि दिखा रही है हार्डशिप को कि फ्यूचर में उसको कितना पेन होने वाला है, कितनी नमनेस मिलने वाली है उसकी लाइफ में। इस स्टोरी में हरिहरन जो है वो ट्राई करती है शो करने को, हाईलाइट करने को जो डिफरेंस है between north and south India का। उसे फर्स्ट डिफरेंस वो नोटिस करते हैं यहाँ पर कि जो लैंग्वेज प्रॉब्लम है वो कैसे है। जैसे कि जो पेरुमई है वो यहाँ पर प्रिटेंड करती है कि उसे सब कुछ आता है या फिर सब कुछ समझ जाती है जो उसकी मिस्ट्रेस बोलती है, लेकिन उसे समझ में नहीं आता है क्योंकि उसे हिंदी लैंग्वेज नहीं आती है। वो बाद में हिंदी को समझती है, हिंदी पढ़ना लिखना सीख लेती है थोड़ा थोड़ा, और वो जल्दी ही उसे सीख लेती है। वो गाजर नहीं बोल पाती है, इसीलिए वो उसे कच्चर बोलती है और इसके नाम पर जो उसकी मिस्ट्रेस है वो उसके ऊपर हंस देती है क्योंकि वो गाजर को गलत प्रोनाउंस करती है और इस चीज़ पे जो पेरुमई है वो हर्ट हो जाती है। जो उसकी मिस्ट्रेस है, जो उसकी मेम साहब है, वो पेरुमई ना बोलकर प्रेमा बोलती हैं क्योंकि पेरुमई थोड़ा बड़ा हो जाता है। लेकिन जो पेरुमई है वो इस चीज़ को समझने में, अंडरस्टैंड करने में फेल हो जाती है कि जो उसकी मिस्ट्रेस है वो इतनी ज़्यादा एजुकेटेड है, उसे ड्राइव करना भी आता है, वो इतनी रिच है, उसके बाद भी वो उसका नाम सही से करेक्टली नहीं ले पाती है। लेकिन पेरु, पेरुमई क्या नहीं समझ पाती है, वो ये नहीं समझ पाती है कि जो उसकी मिस्ट्रेस है वो उसकी इनएबिलिटी नहीं है, वो नहीं गलत बोल रही है, बल्कि ये पेरुमई की इनएबिलिटी है कि वो नहीं समझ पा रही है कि जो कन्वेंशन है नाम को छोटा कर देने का वो कैसे वर्क करता है इन सिटीज़ में।
अब यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस दिखा रखा है वेदर का कि जो नॉर्थ और साउथ का वेदर है वो कैसे है, हाईलाइट कर रखा है इसे कि जो दिल्ली की विंटर्स है यहाँ पर बिल्कुल भी ठंडियों में जो सन है वो शाइन नहीं करता है कई दिनों तक। और जो पेरुमई है उसे लगता है कि जो उसकी फिंगर्स है वो फ्रोज़न हो गई हैं और कभी-कभी वो जब देखती है उसकी मेम साहब या फिर जो उसकी मिस्ट्रेस है वहाँ पर नहीं है तो वो किचन का डोर बंद करके जो गैस नॉब्स होती है उन्हें तेज कर देती है और उसमें अपनी जो फिंगर्स हैं उन्हें सेक लेती है। जो स्टोरी है वो हाईलाइट करती है ऐसी सिचुएशन को जो कि पेरुमई डील करती है, पेरुमई फेस करती है, प्लस जो गर्ल्स हैं उसी की एज की उसी की तरह उनको भी दिखाती है, उनकी हार्डशिप को दिखाती है, उनकी सिचुएशन को दिखाती है। इसमें जो title है एकदम बिल्कुल ठीक तरीके से, अप्रोप्रिएट तरीके से लिखा हुआ है Gajar Halwa, क्योंकि लास्ट में जो गाजर की रेसिपी है, गाजर हलवे की जो रेसिपी है उसी को डिस्क्राइब किया गया है कि उसमें कितना ज़्यादा एफर्ट लगता है। और ये बहुत ही ज़्यादा फेमस डिश है, हमारी स्वीट डिश है नॉर्थ इंडिया में। और जो themes है वो मेनली हार्डशिप को दिखाता है और दिखाता है जो हमारे बैकवर्ड एरियाज़ हैं उसके बारे में, और जो हमारी, हमारे पास एजुकेशन नहीं है उसके बारे में, और जो गरीबी है जो हमारे साउथर्न एरिया है वहाँ पर जो लोग हैं माइग्रेट कर लेते हैं, माइग्रेशन कर लेते हैं साउथ से या फिर किसी भी ऐसे बैकवर्ड एरिया से दिल्ली में या फिर बड़े-बड़े शहरों में, ताकि वहाँ पे उन्हें एम्प्लॉयमेंट मिल सके, उनकी लाइवलीहुड रह सके, वो ज़िंदा रहने के लिए ऐसी जगहों पर आते हैं, स्टे अलाइव के लिए आते हैं, ना कि अपनी ड्रीम्स को, अपनी लग्जरी को।